इसे उठाके और यह देखिए अंदर की तरफ देखिए यह हमने जो पत्ती लगाई है एकदम पूरा मिल जाता है यानि माल भी नहीं गिरेगा आपको इसे उठाके और यह बोल्ट लगा देना है लगाओ भी तभी एक नोलेज में आपको देते जाता हूं कि इसके अंदर हमने कुछ अपडेट किया है वो भी आपको बता दू और इसे जो खोल रहा है यह बंदा नेट बोल्ट क्यों खोल रहा है इस होपर के अंदर हमने क्या कर आप देख पारे होंगे यह फोल्डिंग सिस्टम कर दिया है और इसमें हमने यह नट बोल्ट लगा दिया है और यह जो सुराग देख रहे हैं कई सारे सुराग है इधर का भी खोलो भी कई सारे सुराग है और जल्दी खोलो तो रोक लो भी तो इसे क्या है हमने फोल्डिं कर दिया देखिए यह दिया purpose क्या कर दिया संगी कुमार इसे तो कांड दिया डीलगो यह बहुत ही एक्षी technology लगा दी इसके अंदर हाइट को लेके इसाट में अब एक पी हाइट भार टी सिस्के त्थह इसा livre ले जाना हो तो हम इसका होपर खोल के इंजिन को उपर देंगे और इसकी हाइट हो जाएगी कम जैसे मैं दिखा रहा हूँ आपको उपर करके अब इसे देख पा रहे होंगे यहां सामने से देखिए यहां से पहले क्या था उसको लगाने पर वह बहुत ऊपर उड़ जा रहा था तो उससे उपर हाइट निकल जा रही थी तो अगर गली मैं कहीं भी ले जा रहे हो तो दस्पूर से हाइट कम मिलती है तो यह फसने का तारोवारों में दिक्कत थी अब यह इंजिन भी आ जाएगा इसका मैं इंजिन भी मो करके दिखा देता हूँ आपको क्योंकि इसका इ इंजिन निकालने के लिए मैंने बताया था यह हमें एक पिन निकालनी होगी और यह पिन निकालनी है और इसको हमें उदर धक्का दे देना आजो यह देखिए कैसे एक आदमी से यह मिला देना है उदर कितनी हािट है अभी और नीचे हो जाएगा यह थोड़ा सा अces ऑच और नीचे हो जाएगा थोड़ा सा बाज अभी उस्से भी नीचे हो गया इसकी हाइट यानि दस फूर्ट के अंदर में हो गया जोकि इससे क्या है अब इसका दोनों का लेविल बराबर हो गया जब भी भी इसे लेके जाना हो आपको तो इसको इस साइड पे कर देंगे और जब चलाना हो तो उसको खोल देंगे तो अब हम इसका ये क्या करते हैं उधर करके इसको कसके दिखाता हूं मैं आपको अब हम इसे क्या है इंजन को उधर कर देंगे देखो यह अराम से कर दो बाज अब इसे डाउन कर देंगे यहां यह देखते रहें कैसे यह डाउन हो रहा है नीचे की तरफ इसकी स्पीट उठने की और डाउन करने की बढ़ाई जा सकती है यहां पर एक प्रेशर होता है जिससे कसके कम ज्यादा किया जा सकता है और इसे जब डाउन करें तो उसको एक आदी पकड़ लेगा उसे खीचो हाँ एक आदी पकड़ लेगा यह यह देखे पूरा डाउन हो गया पकड़ लेगा और फिर जब इसे चलाना हो तो क्या करना हमे इसे उठाके और यह देखिए अंदर की तरफ देखिए यह हमने जो पत्ती लगाई है एक दम पूरा मी जाता है यानि माल भी नहीं गिरेगा आपको इसे उठाके और यह बोल्ट लगा देना है लगाओ भी यह मैं खुद डेमो करके दिखा रहा हूँ आपको इधर भी लगा दो लगाओ यह देखिए कैसे यह दुबारा वैसे ही बन गया और यह बोल्ट एक दम फुल करकस्देना है बोल्ट फुल करसो इधर से दिखाओ सामें दिखाओ यह देखिए बोल्ट यह दबा के चार पांच बोल्ट हैं कस दो इसके क्या है इसके वजन पर भी फर्क नहीं पड़ेगा जो यहां लोड से लगे हुए है वजन प्रोपर ही बतारेगा आपकर यह अब कोई दिक्कत न देखो यह पूरा मिल गया देखिए यह सामने से देखो पूरा मिल गया यह ओपर तयार हो गया अब इसको दिखाता हूं मैं उपर करके अब देखिए उचके अब यहां से देख पा रहूंगे अब यहां से देख पा रहूंगे यहां से देखिए सामने से और यहां सामने से दिखाओ वो बाहर निकल रहा है यांई यह भी प्रॉल्म फोल्ब गए पहले हम इसको हाइट कम करने के लिए दिमाग लगा रहते हैं की रसे वाला बनाए बकट इसका हो पर वाला नीचे से उटके जब डले पर उसमें बहुत प्रॉलम थी वह बिजना बिजली के वह नहीं बन पाता जो नीचे से रसी से उटता है जब डलता है अब इसकी भी प्रॉलम सौल हो गई हमने वह खोलने का सिस्टम जो बना दिया फिलाल तो यह इतने पर डाउन रहेगा इंजन बंद होने जो आप लोग यह बताते रहते हैं आइडिया देते रहते हैं इनके इधार आओ यह हैं हमारे पास अकाश अमर साहू जो यह मशीन ले रहे हैं मशीन के ओनर है और इनके फादर ने यह आइडिया दिया था बालचन साहू जी ने उनको बहुत बहुत धन्यवाद क्योंकि य तो चीज़ आप बताते हैं वो हम सौर्ब कर देते हैं यानि दिमाग आप लोग करेता है और मैंटनेस और करने काम हमारा रेता है तो बहुत ही अच्छा लगा मुझे यह चीजे और ऐसे ही अपना आइडिया और सुजाओ देते रहिए मैं उसे फॉलो करता रहोगा कैसी लग बहुत बहुत धन्यवाद हिर्दे की किराई से नमस्कार जैस श्रीक रिशिए